नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में noun से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट लिया है। इस प्रैक्टिस सेट में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और उसका पासवर्ड आपको चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में या फिर चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे जो है मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा। अगर आप यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर लेते हैं तो उसमें सभी वीडियोज़ का जो पीडीएफ होगा उसका पासवर्ड आपको मिल जाएगा। और आप लोग जो है टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए पीडीएफ के लिए। और आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो प्रश्न है, he knows five blank alphabet या अल्फ़ाबेट्स। तो आप लोगों को पता होना चाहिए अल्फ़ाबेट का मतलब क्या होता है। तो अल्फ़ाबेट का मतलब होता है वर्णमाला। वर्णमाला मतलब होता है अल्फ़ाबेट का मतलब, और इसका मतलब होता है भाषा। तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका करेक्ट हो जाएगा अल्फ़ाबेट्स। अल्फ़ाबेट्स क्यों होगा यहाँ पे? क्योंकि इस सेंटेंस का मतलब जो है he knows five alphabets, मतलब वह पांच भाषाएं जानता है, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे पांच वर्णमाला थोड़ी नहीं जानता है वो, पांच भाषाएं जानता है। तो भाषाओं के अकॉर्डिंग यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स हो जाएगा, क्योंकि अल्फ़ाबेट्स का मतलब ही होता है भाषा। तो इसका जो है करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन जो है अल्फ़ाबेट्स करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, her blank needs cutting. तो जो हेयर लिखा है और हेयर्स लिखा है, तो जो हेयर है ये अपने आप में क्या है, अनकाउंटेबल है, अपने आप में अनकाउंटेबल Noun है। अनकाउंटेबल Noun जो है इसको कभी भी एस या ई एस जोड़कर, एस या ई एस जोड़कर कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है। तो इसका जो है करेक्ट हेयर हो जाएगा। हर हेयर नीड्स कटिंग मतलब उसके बाल काटने की ज़रूरत है, इसका मतलब हो जाएगा। तो इसको एस या ई एस लगाकर कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है, क्योंकि ये अनकाउंटेबल है, आप ये याद रखें। तो इसका जो है हेयर करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है ये है all the blank was wrong information या इंफॉर्मेशंस। तो ये आप याद रखें, जो इन्फॉर्मेशन है ये अपने आप में अनकाउंटेबल है, तो इन्फॉर्मेशन जो है अपने आप में अनकाउंटेबल है, इसको प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है, तो इसलिए इसका इन्फॉर्मेशन करेक्ट हो जाएगा, all the information was wrong. अगला जो क्वेश्चन है question number four, the blank can not live without water. तो यहाँ पे फिश लिखा है और फिशेस लिखा है, तो जो फिश है ये होता है मछली, और, और फिशेस का मतलब होता है मछलियों की जाति या मछलियों का वर्ग, मतलब तरह तरह की भिन्न भिन्न प्रकार की जो जाति होती है मछलियों की, उसको कहते हैं फिशेस। और जो फिश होता है ये मछलियों के लिए यूज होता है, तो इसमें जो हो जाएगा the fish हो जाएगा, ना कि फिशेस। फिशेस का मतलब होता है कि मछलियों की प्रजाति या मछलियों की भिन्न भिन्न जाति, ये फिशेस का मतलब होता है। तो यहाँ पे जो यहाँ पे फिश तरह तरह की जातियों की बात नहीं की गई है, यहाँ केवल मछलियों की बात की गई है। तो यहाँ पे जो है फिश करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number five, five blank kilometres is a long distance. तो यहाँ पे आप हमेशा याद रखें, जब शुरुआत में लिखा हो फाइव, फाइव हंड्रेड या फाइव थाउजेंड, तो इसमें थाउजेंड और हंड्रेड में कभी आपको एस नहीं लगाना है। तो हंड्रेड के जो बाद आएगा, जैसे कोई भी आए किलोमीटर या किलोमीटर या रुपी, तो इसमें आपको एस लगाना है। तो यहाँ पे जो लिखा है फाइव हंड्रेड होगा, ना कि हंड्रेड्स, तो इसका हंड्रेड करेक्ट हो जाएगा। Five hundred kilometres is a long distance, तो इसका जो है हंड्रेड करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number six, Veena likes the blank the of mother India. तो इसमें म्यूजिक्स कुछ नहीं होता है, म्यूजिक करेक्ट होता है, तो इसमें जो है म्यूजिक करेक्ट हो जाएगा। म्यूजिक्स कोई स्पेलिंग नहीं होती है, तो इसका जो हो जाएगा Veena likes the music of mother India, तो इसका जो है म्यूजिक करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, his blank has been stolen. तो इसमें बैगेज लिखा है और बैगेजेस लिखा है, तो जो बैगेज है ये अपने आप में अनकाउंटेबल Noun है, इसको कभी भी एस या ई एस जोड़ के प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है, इसलिए यहाँ पे हो जाएगा बैगेज, इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, the blank lie to the north of India. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है हिमालय के लिए आप हमेशा हिमालय यूज करेंगे, तो ऑप्शन जो है इसका जो है सेकंड वाला करेक्ट हो जाएगा, ना कि ये। तो इसका जो है मतलब हो जाएगा हिमालय जो है भारत के उत्तर में स्थित है, इसका मतलब हो जाएगा आप हिमालय के लिए हमेशा हिमालय यूज करेंगे, तो आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, the Indian blank are known for their bravery and loyalty. तो इसमें जो है फोर्स दिया है और फोर्सेस दिया है, तो फोर्स का मतलब होता है बल जो किसी वस्तु पर लगाकर उसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाता है, जबकि फोर्सेस का मतलब होता है सैनिक। तो यहाँ पे सैनिक की बात की गई है, तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा the Indian forces are known for bravery, for their bravery and loyalty. जो भारतीय सेना है अपनी बहादुरी और वफादारी के लिए जानी जाती है, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे फोर्सेस करेक्ट हो जाएगा, ना कि फोर्स। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो टेन है, the earthquake is a natural phenomenon या फिनोमिना। तो फिनोमिनन मतलब होता है क्या, घटना, और फिनोमिना मतलब भी घटना होता है। तो फिनोमिना जो है अपने आप में प्लूरल है, जबकि फिनोमिनन जो है ये सिंगुलर है। तो यहाँ पे जो आर्टिकल आता है ये हमेशा सिंगुलर काउंटेबल Noun से पहले आता है। तो यहाँ पे जो है नेचुरल, यहाँ पे फिनोमिनन हो जाएगा जो कि सिंगुलर है, ये प्लूरल है, तो यहाँ पे प्लूरल नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा सिंगुलर, तो यहाँ पे फिनोमिनन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, the hunter shot three deer और डियर्स। तो इसमें आप हमेशा याद रखें जो डियर्स लिखा है ये बहुत ही ना के बराबर English Grammar में यूज होता है, तो जनरली जो है ये डियर यूज होता है, तो इसका जो है ये गलत हो जाएगा, तो डियर हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हो जाएगा शिकारी ने तीन हिरन को गोली मार दी, इसका मतलब हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number 12, the blank of the Himalayas is very fine. इसमें भी देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन लिखा है यहाँ पे भी द हिमालयाज लिखा है, ना कि द हिमालय। तो मैंने आपको यहाँ पे जो बताया था ये यहाँ पे आपको मिल गया है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा ये सीनरीज हो जाएगा या सीनरी। तो यहाँ पे आप हमेशा याद रखें जो सीनरी है ये अपने आप में अनकाउंटेबल Noun है, इससे इसको कभी भी एस या ई एस जोड़कर प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे हो जाएगा ये सीनरी, इसका करेक्ट हो जाएगा the scenery of the Himalayas is very fine. तो हिमालय की जो सीनरी है ये बहुत ही अच्छी हैं, बहुत ही ठीक हैं, तो आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 13, the room is full of furniture या फर्नीचर्स। तो फर्नीचर भी अपने आप में अनकाउंटेबल Noun है, इसको प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है, तो इसलिए यहाँ पे फर्नीचर इसका करेक्ट हो जाएगा, the room is full of furniture. अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 14 है, the blank are grazing in the field. तो कैटल और कैटल्स, तो कैटल जो है अपने आप में जो है ये प्लूरल है, तो इसको कभी भी एस या ई एस जोड़कर प्लूरल को प्लूरल नहीं बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे तो द कैटल जो है अपने आप में प्लूरल है, इसलिए यहाँ पे आर वर्ब आया है, तो यहाँ पे जो है the cattle होगा, कैटल अपने आप में ही प्लूरल है, तो यहाँ पे जो है कैटल्स इसका गलत हो जाएगा, कैटल हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो कैटल का मतलब ही होता है मवेशी, मतलब पशु, तो यहाँ पे जो है कैटल्स इसको एस या ई एस जोड़कर नहीं बनाया जा सकता है, तो आप ये याद रखें। तो यहाँ पे कैटल हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 15, blank were given to the poor. तो गरीबों को जो दिया जाता है वो क्या दिया जाता है? तो इसका मतलब है आल्म का मतलब है फिटकरी, और जबकि आल्म्स का मतलब है क्या, भीख। तो गरीबों को जो दिया जाता है वो भीख दी जाती है, तो इसलिए यहाँ पे आल्म्स इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो, अ, 16 है, 40 blank are grazing in the field. तो यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन मिस्टेक है, आप लोग सही कर लीजिए। यहाँ पे जो लिखा है ये लिखा है शीप, तो यहाँ पे दो ऑप्शन है सीप और सीप्स, तो यहाँ पे सीप्स कभी नहीं होता है, तो इसका जो करेक्ट हो जाएगा ये सीप होगा, क्योंकि सीप्स को सीप्स अपने आप में ही गलत है, तो इसको हमेशा आप सीप रखिए तो हमारा ये करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे 40 sheep are grazing in the field, इसको कभी भी जो है सीप्स नहीं लिखा जा सकता है, ये गलत है, तो आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 17, he gave here 5 blank rupees. तो यहाँ पे जो है 500 रुपीज होगा, तो यहाँ पे ये जो है ये करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है 100,000 में कभी आपको एस नहीं लगाना है, तो इसका ये गलत हो जाएगा, 100 इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 18, we enjoy the blank of the kids. तो यहाँ पे पोइट्री और पोइट्रीज लिखा है, तो पोइट्री अपने आप में जो है अनकाउंटेबल Noun है, इसको कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है, तो ये इसलिए इसको जो है ये अनकाउंटेबल है, तो इसको कभी भी एस या ई एस जोड़कर प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है, तो इसलिए इसका आंसर जो है पोइट्री इसका करेक्ट हो जाएगा। We enjoy the poetry of the of kids इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटी, नाइनटीन जो क्वेश्चन नंबर है ये है our publisher is a man of blank courage या करेज, करेज। तो इसमें ये स्पेलिंग नहीं होती है कुछ भी, तो इसका जो है करेज इसका आंसर हो जाएगा। हमारा जो, जो प्रकाशक है वो साहस का आदमी है, इसका मतलब हो जाएगा करेजेस इसका करेक्ट गलत है, करेज इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है ये है one should use blank to protect one's eyes from the sun. तो इसमें लिखा है गोगल और गोगल्स, तो इसमें करेक्ट जो हो जाएगा गोगल्स मतलब होता है आंख मारना, जबकि गोगल्स का मतलब होता है चश्मा। तो यहाँ पे जो है चश्मे की बात की गई है तो चश्मे के लिए गोगल्स यूज करेंगे क्योंकि उसमें पेयर चलता है, दो आंखों का पेयर होता है। तो इसमें हो जाएगा one should use goggles to protect one's eyes from the sun. तो इसका मतलब हो जाएगा सूर्य से अपनी आंखों को, आंखों की सुरक्षा के लिए चश्मे का उपयोग करना चाहिए, इसका मतलब हो जाएगा। यहाँ पे जो है ये सेकंड वाला करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty one, his blank have been stolen from the waiting room. तो यहाँ पे लिखा है बिलोंगिंग और बिलोंगिंग्स। तो बिलोंग, बिलोंगिंग का मतलब होता है संबद्ध, जबकि बिलोंगिंग्स का मतलब होता है जो है सामान। तो इसमें जो है सामान की बात हुई है, ना कि, ना कि संबद्ध की। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा वेटिंग रूम से उसका सामान चोरी हो गया, तो यहाँ पे बिलोंग, बिलोंगिंग्स इसका करेक्ट हो जाएगा। बिलोंगिंग्स मतलब होता है सामान और बिलोंगिंग, बिलोंगिंग मतलब होता है संबद्ध। तो यहाँ पे जो है सामान की बात की गई है इसलिए ये गलत हो जाएगा, बिलोंगिंग्स इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो है, you must keep your blank in the locker. तो वैल्यूएबल मतलब होता है मूल्यवान, जबकि वैल्यूएबल्स का मतलब होता है कुछ कीमती सामान। तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा कीमती सामान की बात की गई है ना कि वैल्यूएबल, तो यहाँ पे वैल्यूएबल्स करेक्ट हो जाएगा। You must keep your valuables in the locker, मतलब आपको अपना जो कीमती सामान है वो लॉकर में रखना होगा, इसका करेक्ट हो जाएगा मतलब। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी थर्ड जो है, यहाँ पे कन्वेरी लिखा है, ये गलत है, इसमें आप थोड़ा सा आर को हटा दीजिए। तो यहाँ पे जो लिखा है convey, convey my blank to your parents, तो यहाँ पे रिगार्ड और रिगार्ड्स लिखा है, तो यहाँ पे रिगार्ड गलत हो जाएगा, रिगार्ड्स करेक्ट हो जाएगा। रिगार्ड्स करेक्ट क्यों होगा, तो अपने माता पिता के बारे में मुझे बताएं, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे रिगार्ड्स करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे कन्वे लिखा है तो आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, everyone gets the fruits, fruits of his blank doing और डूइंग्स। तो डूइंग मतलब होता है करना, जबकि डूइंग्स मतलब होता है क्या, कर्म या अपनी जो है किस्मत, कर्म या किस्मत। तो यहाँ पे जो है करने की बात की गई है, तो सबको अपनी जो है कर्म का फल मिलता है, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे डूइंग्स इसका करेक्ट हो जाएगा, इसका मतलब है डूइंग्स करेक्ट हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा सभी को अपनी करनी या कर्म का फल मिलता है, तो ये करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फाइव है, his blank are to be performed next week. तो यहाँ पे लिखा क्या है, ये नप, नपसिल्स लिखा है, तो यहाँ पे नपसिल्स इसका करेक्ट हो जाएगा। नपसिल्स मतलब होता है अगले हफ्ते उनका शादी का प्रदर्शन होना है, इसका मतलब हो जाएगा। तो ये करेक्ट गलत हो जाएगा, नपसिल्स इसका करेक्ट हो जाएगा, इसका मतलब होता है शादी या विवाह। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो सिक्स है, mister Prasad is not satisfied with his present earning या अर्निंग्स। तो यहाँ पे अर्निंग्स हो जाएगा ना कि अर्निंग, तो इसका जो है अर्निंग्स करेक्ट हो जाएगा। अर्निंग्स मतलब हो जाएगा श्री प्रसाद अपनी वर्तमान कमाई से संतुष्ट नहीं है, कमाई जो होती है ये अर्निंग्स होती है, तो इसका जो है अर्निंग्स करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty six, I have sent here her blank congratulation और कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो यहाँ पे जो है कॉन्ग्रेचुलेशंस हो जाएगा ना कि कॉन्ग्रेचुलेशन, तो यहाँ पे है कॉन्ग्रेचुलेशंस इसका करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हो जाएगा क्या हो जाएगा, मैंने उसे बधाई भेजी है, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, Pandit ji has sold his blank the to educate his children. तो जो पंडित जी ने अपने बच्चों को शिक्षित करने के लिए अपनी जमीन बेच दी, तो यहाँ पे जो है लैंड हो जाएगा ना कि लैंड्स। तो जमीन जो है ये लैंड होती है, तो यहाँ पे जो है ये लैंड हो इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जो है, your blank are not functioning properly. तो यहाँ पे जो लिखा है बाउलस, बाउलस जो है ये बाउलस इसका करेक्ट हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। बाउल्स मतलब होता है आंत, इसका मतलब जो होता है आंत, आपके आंत ठीक से, ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब हो जाएगा, तो बाउलस इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस वीडियो का last, four and a half hour, यहाँ पे आर लिखा है और आर्स लिखा है, तो यहाँ पे जो करेक्ट हो जाएगा ये यहाँ पे आर्स हो जाएगा। Four and four and a half hours have passed since I came here. तो मुझे यहाँ आगे, मुझे यहाँ आए साढ़े चार घंटे बीत चुके हैं, इसका मतलब हो जाएगा।
थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।